हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपके पंचायत भवन में जो कंप्यूटर सिस्टम लगने वाला है उस कंप्यूटर या उसके साथ जुड़े अन्य उपकरण का specification क्या होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि जो आपको टूल्स और सामग्री मिलने वाली है जैसे डेस्कटॉप कंप्यूटर, UPH, प्रिंटर एवं वेबकैम, इसके specification के बारे में जान लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डेस्कटॉप specification के बारे में बात करें तो आपका जो Monitor है उसमें ऑलरेडी विंडो 10 इंस्टॉल होना चाहिए। उसके बाद Monitor जो रेजुलेशन है वो उन्नीस सौ बीस गुणे एक हज़ार अस्सी होना चाहिए। Monitor Display एंड साइज़ की बात करें तो आपका जो Display है वो आईपीएस होना चाहिए और आपका जो साइज़ है वो 19.5 इंच होना चाहिए। उसके बाद प्रोसेसर इसमें Intel A M D core I three third generation का होना चाहिए। जो ड्राइवर है उसमें एच डी डी होना चाहिए जिसे हम Hard disk कहते हैं, और टोटल जो Hard disk कैपेसिटी है वो एक हज़ार जी बी तक होना चाहिए। रैम की बात करें तो इसमें चार जी बी रैम होना चाहिए, जी बी का मतलब गीगाबाइट, और इसमें एक्सपेंडेबल मेमोरी जो होती है आप बत्तीस या चौंसठ जी बी तक ले सकते हैं। इसके अलावा एक्स्ट्रा इसमें keyboards, mouse, USB cable, OTG connectivity इत्यादि होनी चाहिए। बात कर रहे थे प्रिंटर specification के बारे में, तो इसमें मल्टी फंक्शन लेजर प्रिंटर दिया गया है। तो आपने कहीं देखा होगा जो कंप्यूटर का जो दुकान होता है वहाँ पे जो लोग प्रिंट करते हैं तो प्रिंट के लिए अलग मशीन रखते हैं और स्कैन के लिए अलग मशीन रखते हैं। लेकिन आपके पास जो प्रिंटर होना चाहिए वो मल्टी फंक्शनल लेजर प्रिंटर होना चाहिए, जिससे आप प्रिंट और स्कैन दोनों एक ही साथ एक ही मशीन से कर पाएँ। इसका जो फीचर्स इन एबिलिटी है वो डुप्लेक्सी होना चाहिए, यानी कि जब आप फोटोकॉपी या कोई भी चीज़ निकालें तो वो आसानी से फ्लेक्सिबल तरीके से निकल जाए। उसके बाद बात करें UPH specification के बारे में, तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि UPH क्या होता है। UPH का मतलब होता है कि Ultra power supply. यह एक पावर सप्लाई सिस्टम है। मेन पावर जब फेल हो जाता है तो उस स्थिति में यह शॉर्ट टाइम जैसे 10 या 15 मिनट या 30 मिनट के लिए कंप्यूटर को इलेक्ट्रिक प्रदान करता है, जैसे PC, server, audio video device को यह बैटरी बैकअप देता है, जिससे वह कुछ देर के लिए और सिस्टम को अपना चला सके। तो इसकी specification के बारे में बात करें तो इसका जो केवीए है, केवीए मतलब होता है किलो वाट एम्पियर। तो जो केवीए है वो स्टैंड भी होना चाहिए। और रेटिंग इन केवीए रेट, जो केवीए का जो रेटिंग है वह एक बट्टे एक सौ अड़सठ होना चाहिए। और इसका जो बैकअप टाइम है यानी कि वो कितने देर तक चल सकता है तो मिनिमम 30 मिनट तो होना ही चाहिए। तो अगले टूल्स के बारे में बात करें तो वो है वेबकैम specification. वेबकैम के बारे में बात करें तो वेबकैम यानी कि एक वीडियो कैमरा होता है जो कि कंप्यूटर या कंप्यूटर नेटवर्क के माध्यम से घटनाओं को एक्सेस कर सकता है, उसे वेबकैम कहते हैं। अब इसके specification के बारे में बात करें तो ऑप्टिकल सेंसर रेजुलेशन इसका 3 मेगापिक्सल हाइगर होना चाहिए और जो वीडियो कैप्चर रेजुलेशन है वो 720p हाइगर होना चाहिए।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको जो एक एक पॉइंट करके सभी उपकरणों के specification के बारे में समझाया गया है वो समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया होगा तो आप वीडियो पर लाइक जरूर कर दीजिएगा। साथ ही कंप्यूटर से जुड़ी अन्य जानकारी या कोई नया अपडेट तथा पंचायत सहायक से संबंधित खबर पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।